आपके घर पे भी दुबले पतले पशु है जिनका कि वजन नहीं बढ़ रहा है, मोटे नहीं हो रहे हैं, तगड़े नहीं हो रहे हैं और दिन ब दिन कमजोर होते जा रहे हैं। आज हम उनका सारा ट्रीटमेंट बताएँगे, स्टेप बाय स्टेप बताएँगे कि इनका आप वजन कैसे बढ़ा लेंगे, मोटा तगड़ा कर लेंगे और आज से आपके पशुओं में भी ये समस्याएँ देखने को न मिलेगी। तो बने रहे आप इस वीडियो में अंत तक। यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथियों, हम चर्चा कर रहे हैं पशुओं में कमजोरी की। तो ये भैंस देखिए आप, हम इसको डायग्नोस कर रहे हैं। यह पशु मालिक का कहना है कि पहले इसकी डबल थी, मोटी थी, तगड़ी थी, वजन बढ़ा हुआ था और अचानक एक महीने के अंदर उन्होंने देखा कि उनका पशु इस तरीके से कमजोर हो गया। इन्होंने हमें बुलाया, आप इसका डायग्नोस करें और फिर हमारे पास में जो पशु है उसके बारे में दवाइयाँ लिखे, जिससे कि हमारा भी पशु अच्छा हो जाए, मोटा हो जाए, तगड़ा हो जाए। साथियों, हम practically वीडियो हम आपके लिए लेके आए हैं क्योंकि कई सारे पशु ऐसे रहते हैं जिनका कि वजन समय से नहीं बढ़ पाता है। पशु मालिक पशु तो रखते हैं, कई सारे पशु रखते हैं, कुछ पशु उनके धीरे धीरे कमजोर होते जाते हैं। वह खुराक तो करते रहते हैं, खुराक के रूप में इनको चारा, दाना, मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल जो आता है वो भी पिला देते हैं, बहुत सारी दवाइयाँ इनकी मर्जी से ला के खिला देते हैं। उसके बाद भी पशुओं का वजन नहीं बढ़ पाता है। यह हमने ज़्यादातर पशुओं के साथ में देखा है कि वो ज़्यादातर कमज़ोर होते जाते हैं। जैसा कि ये भैंस दिखाई दे रही, बिल्कुल हड्डियों का ढांचा बन गई है। हम इसको डायग्नोस करेंगे। हम देखिए सबसे पहले इसकी ये देखिए आंख से पता करेंगे पशुओं में क्या बीमारी है। देखिए हमने ऐसे बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं कि आंख देखकर आप पशुओं को देख सकते हैं कि पशुओं को क्या बीमारी है। तो आप हमारे चैनल पे जाके वो वीडियो जरूर देखें, इससे आपको पता चलेगा कि पशुओं को क्या बीमारी है। देखिए हम डायग्नोस कर रहे हैं, पशु बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुका है, सिर्फ और सिर्फ हड्डियों का ढांचा है। ये देखिए आपके सामने है, practically वीडियो है। साथियों, ऐसे पशु जब हो जाते हैं तब यहाँ से पशुओं का वजन सही तरीके से ही बढ़ाया जा सकता है। यदि आप घर पे रह के ऐसे पशुओं का वजन बढ़ाना चाहते हैं तो आप बिल्कुल भी नहीं बढ़ा पाएंगे, क्योंकि इनमें कुछ चीज़ें ऐसी खिलानी रहती है जो कि हम डायग्नोस करते हैं उसके बाद ही आपको बता पाएंगे। क्योंकि यदि आप इसको बिना देखे, बिना डायग्नोस करवाए, पशुओं को बिना चेक करवाए कुछ दवाइयाँ खिलाते हैं तो आप ऐसे पशुओं को मोटा तगड़ा नहीं कर पाएंगे, वजन नहीं बढ़ा पाएंगे, ऐसे पशु दिन ब दिन कमज़ोर होते जाएंगे। तो आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि यदि आप भी पशु रखते हैं और आपका पशु भी धीरे धीरे कमज़ोर होता जा रहा है, इस कंडीशन में यदि चला जाता है तो यहाँ से आप पशुओं को मोटा तगड़ा कैसे कर सकते हैं। साथियों, यहाँ से पशुओं को मोटा करने के लिए, वजन बढ़ाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत रहेगी, बहुत नॉलेज की ज़रूरत रहेगी और वो नॉलेज सिर्फ आप एक डॉक्टर से ले सकते हैं। साथियों, यदि आप ट्रीटमेंट ना करवाना चाहें तो आप डॉक्टर को बुलाइए, उसका डायग्नोस करवाइए डायग्नोस से पता चल जाता है कि आखिर पशु को क्या बीमारी है। हमने ऐसे बहुत सारे पशु देखे हैं जो कि कमज़ोर होते जा रहे हैं। पशु मालिक उनकी खुराक तो करता रहता है, जितना ज़्यादा खिलाता है पशु उतना कमज़ोर होता जाता है। साथियों, ये वेटनरी में ज़्यादातर देखने को मिलता है, पशु मालिक को ज़्यादातर समस्याएँ झेलने को पड़ती है और कभी-कभी तो ऐसे पशु की डेथ भी हो जाती है, मृत्यु भी हो जाती है, क्योंकि धीरे-धीरे पशु कमज़ोर होगा, कमजोरी में पशुओं का खून कम होगा, लीवर कमज़ोर होगा और पेट से संबंधित बहुत सारी समस्याएं आपको देखने को मिलती है। पशुओं का, अ, पीएच कम हो जा कम ज़्यादा हो जाता है, जिससे उसका जो डाइजेशन सिस्टम रहता है वो पूरी तरीके से गड़बड़ा जाता है। पशुओं का जब डाइजेशन ख़राब होता है तो पशुओं में बहुत सारी समस्याएँ देखने को मिलती है। पशु एक तो चारा धीरे-धीरे कम कर देगा। पशु को आप जंगल में चराने ले जाएंगे तो वो क्या रहता है, जो चारा दाना खाता रहता है वो धीरे-धीरे कम कर देगा। पशु पानी भी कम पिएगा, ये भी समस्याएं देखने को मिलती है और धीरे-धीरे पशु में ये समस्याएं देखने को मिलती है। साथियों, आप पशुओं को कितना भी खिलाएंगे, यदि पशु चारा दाना कम नहीं कर रहा है, खाता रहता है, तो उसका जो लीवर रहता है वो कमज़ोर हो जाता है। आप जितनी मात्रा में खिला रहे हैं, पशु को पतले दस्त लग जाते हैं, पतला गोबर करेगा या फिर गोबर करेगा तो बिल्कुल सूखा गोबर करेगा, ये भी समस्या हमें देखने को मिलती है। साथियों, आप पशुओं का ट्रीटमेंट समय रहते यदि करवा लेते हैं तो आप ऐसे पशुओं को ठीक कर लेंगे, वरना ऐसे पशु फिर धीरे-धीरे कमज़ोर होकर दयनीय कंडीशन हमें देखने को मिलती है और पशु मालिक को भी बहुत लॉस होता है, उनकी इनकम कम हो जाती है। वो जो पैसे कमाना चाहता है पशुओं से, वो इनकम उनकी आधी हो जाती है, क्योंकि यदि आपका एक पशु की मृत्यु होती है तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान झेलने को पड़ता है। और पशु मालिक बहुत सारे ऐसे रहते हैं जो कि बिजनेस करते हैं पशुओं के द्वारा, तो उनका बिजनेस भी कम हो जाता है और उनके एक तरह से पशुओं में बहुत समस्याएं देखने को मिलती है। ये ज़्यादातर पशु मालिक के साथ में नहीं होता है, कुछ पशुओं के साथ में ऐसा होता है कि आप उनकी खुराक कर रहे हैं और पशु कमज़ोर होता जा रहा है, जितनी मात्रा में खिला रहे हैं पशुओं का वजन नहीं बढ़ पा रहा है। और मार्केट में तो बहुत सारी दवाइयाँ आती है, आप उनका भी प्रयोग करते हैं तो भी आप पशुओं को ठीक नहीं कर पाते हैं। पशु मालिक बिना डॉक्टर से राय लिए बिना ही कुछ दवाइयों का प्रयोग करता है, तो हमें यह नहीं करना चाहिए। यदि आप भी जेन्युइन तरीके से पशुओं का वजन बढ़ाना चाहते हैं, मोटा करना चाहते हैं, तो हम इसमें इसका ट्रीटमेंट बताने वाले हैं, तो बने रहे आप इस वीडियो, वीडियो में अंत तक और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथियों, हम चर्चा कर रहे हैं कि यदि आपके घर पर भी ऐसा पशु है जो ये भैंस दिखाई दे रही है, देखिए कितनी कमजोर हो चुकी है, इसकी हड्डियां दिख रही है, सिर्फ और सिर्फ हड्डियां दिख रही है। पशु मालिक बोल रहा है कि इसका पेट देखिए आप पूरी तरीके से बैठ गया है, हम पशु को जो भी खिला रहे हैं वो लग नहीं रहा है, खाना पीना बिल्कुल नहीं लग रहा है। तो हम इसका ट्रीटमेंट बताते हैं। जब भी आप ऐसे पशुओं को ट्रीटमेंट करना चाहते हैं तो हम जो ट्रीटमेंट बता रहे हैं हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा आपको, सौ परसेंट कारगर साबित होगा। तो देखिए, आप ऐसे पशुओं की सर्वप्रथम डिवर्मिंग करवाएंगे। डिवर्मिंग के रूप में इसमें ऑक्सीक्लोजानाइड लिवामिसासोल की बोलस आती है, यह हमें सुबह खाली पेट देना है। देखिए इसमें ये डिवर्मर है, आंतरिक और बाहरी दोनों प्रकार से डिवर्मिंग करती है पशुओं की। तो पशुओं की आपको डिवर्मिंग करवाना है, या यदि यह नहीं मिलती है आपको तो एल्बेंडाजोल प्लस आयरमेक्टिन फार्म की बोलस आपको मिल जाती है। आपको सुबह सुबह उठ के पशुओं को खिलाना है। सुबह कब खिलाना है? जैसे ही पशुओं को आप चारा दाना ना खिलाए उसके एक घंटे पहले यह बोलस पशु को आप खिला दीजिए। खिलाने का भी तरीका ओरली रहता है, तो आप इसको ओरली खिला सकते हैं या मुंह में पशुओं के हाथ डालकर भी आप पशुओं को बोलस खिला सकते हैं। तो आप ऐसे पशुओं में डिवर्मिंग करवा दें और हर तीन माह में एक से दो बार डिवर्मिंग करवा दें ऐसे पशुओं की, या तीन से चार बार डिवर्मिंग करवा दें तीन तीन महीने में। तो इस बात का आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जब भी आपके घर पे पशु कमजोर हो रहा है तो उसकी डिवर्मिंग हमने जो बोलस बताई है उससे खाली पेट करवानी है और तीन तीन महीने के अंतराल पर दो से तीन बार डिवर्मिंग करवाना है। इसके बाद आपको लिवर टॉनिक लेना है। देखिए लिवर टॉनिक तो मार्केट में बहुत सारे आते हैं, हम कुछ लिवर टॉनिक बता रहे हैं, यदि ये मिल जाता है तो आपको एक लीटर में काम हो जाएगा। लिवली one zero one liver tonic आता है, यदि यह मिल जाता है तो ठीक है। इसके बाद यदि यह नहीं मिलता है तो वंडर लिव लिवर टॉनिक आता है, यह भी ले सकते हैं। यदि यह भी नहीं मिल रहा है तो आपको मेबोलिव लिवर टॉनिक आता है, यह भी नहीं मिलता है तो आप इसमें ब्रोटोन लिवर टॉनिक ले सकते हैं। यह आपको 50 ग्राम सुबह और 50 ग्राम शाम को इन सभी में से कोई भी एक लिवर टॉनिक लेना है और 50-50 ग्राम सुबह शाम लेना है और एक महीने तक देना है। साथियों, एक महीने तक आपको लिवर टॉनिक देना है 50-50 ग्राम सुबह शाम और हर तीन महीने में डिवर्मिंग करवाना है। इसके साथ में आपको मार्केट में बहुत सारे मिनरल मिक्सचर आते हैं, तो आप अच्छे ब्रांड का मिनरल मिक्सचर ले लीजिए और मिनरल मिक्सचर पशुओं को 50-50 ग्राम सुबह शाम एक महीने तक दीजिए। साथियों, यदि आप ये काम कर लेते हैं, देखिए मिनरल मिक्सचर हम इसलिए दे रहे हैं, इसमें सारे vitamin, minerals, iodine, protein, iron, total जितने भी प्रकार के विटामिन पाए जाते हैं वो सारे मिनरल मिक्सचर में पाए जाते हैं। तो दुधारू पशुओं में भी दे सकते हैं और जो पशु दुधारू है और कमजोर हो रहा है उसमें भी आप यूज कर सकते हैं। तो आप कमजोर पशुओं को मोटा तगड़ा करने के लिए इन दवाइयों का प्रयोग करके देखिए, आपके पशुओं में इतनी तेजी से रिजल्ट देखने को मिलेगा कि पशु मात्र एक महीने में आप देंगे उसी समय रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। पशु चारा खाने लगेगा, दाना खाने लगेगा, इतनी तेजी से मोटा होगा, तगड़ा होगा कि आप पशुओं को पहचान भी नहीं पाएंगे कि पशु पहले कैसे था। और एक से दो महीने बाद आप देखेंगे कि पशु मोटा तगड़ा हो चुका है। तो हमने जो बताया है यह तरीका आप जरूर यूज करें। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।